सन 1960 में रशिया अंटाल्टिक पर अपना आर्मी बेस बनाना चाहता था और इसका सर्वे करने के लिए रशिया ने 12 लोगों का ग्रूप बना दिया जिसमें 11 आर्मी ओफिसर थे और एक डॉक्टर था उस सफर में 10 ही दिन बीते थे कि इसमें से डॉक्टर की तवेत खराब हो गई उनके पेट के नाय साइड अचानक से जोरो से दर्द होने लगा वह खुद डॉक्टर थे इसलिए उन्होंने अंदाजा लगा लिया कि उन्हें अपेंडिक्स हुआ है दर्द बहुत ही जादा होने की कारण ऑपरेशन करना बहुत ही ज़रूरी हो गया था और रश्या से मदद आने में कम से कम 30 दिन तक लग जाते और अगर अपेंडिक्स फट जाता तो डॉक्टर की जान भी जा सकते थी इसलिए समय को देखते हुए उन्होंने अपने अपेंडिक्स को खुद निकालने का सोच लिया और ये वह खुद भी जानते थे कि वो ऐसा काम करने वाले दुनिया के पहले डॉक्टर होंगे